So guys finally new KTM Duke 200 आने ही वाली है। डेट जो है बहुत जल्दी मैं आपको रिवील करने वाला हूँ। मंथ बता देता हूँ, लगभग यहाँ पर September के अंदर आने वाली है। और जितने भी यहाँ पर मेरे भाई लोग वेट कर रहे थे न्यू duke 200 का, अब इंतजार खत्म होने वाला है। तो एक वीडियो लेके आया हूँ इस ओल्ड duke 200 के ऊपर कि क्या हमें ये बाइक लेनी चाहिए और ये बाइक किन्हें लेनी चाहिए, ये मैं जरूर बताऊंगा। बिकॉज लास्ट टाइम बहुत सारे लोग जो है यहाँ पर उन्होंने रिग्रेट किया था कि भाई हम ओल्ड duke 390 या duke 250 नहीं ले पाए, कुछ लोगों को नया वाला डिजाइन पसंद नहीं आया। तो जितने भी लोगों को ये वाला डिजाइन पसंद है देख लो, शोरूम के अंदर है, अभी खरीद सकते हो तो खरीद लो, बाद में मिलेगी नहीं। फिर बाद में ये मत कहना कि भाई देखो ये मिल नहीं रही शोरूम में, फिर आप कमेंट्स में आके लिखते हो कि ओल्ड वेरिएंट अवेलेबल है कि नहीं है। अभी अवेलेबल है, अभी आप ले सकते हो ये वेरिएंट्स लेना चाहते हो। बाकी जो न्यू वेरिएंट आने वाला है उसके अंदर जो चेंजेस आने वाला है वो मैं आज इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। साथ में बताऊंगा कि इस बाइक को खरीदने के लिए आपके minimum salary, minimum down payment कितना कर सकते हो, कितने साल का आप जो है यहाँ पर लोन करा सकते हो, क्या सिबिल स्कोर होना चाहिए, कैसी आपकी जो है यहाँ पर ओवरऑल इनकम वगैरह होनी चाहिए। बाकी यहाँ पर बाइक के बारे में पहले बात कर लेते हैं। ये है duke 200, यहाँ पर B S six phase two compliant engine वाली बाइक है। ई ट्वेंटी की बैजिंग से जो है आप पता कर सकते हो कि B S six phase two compliant की इंजन है। यहाँ पर जो बाइक है लेटेस्ट वेरिएंट है, इसके अंदर जो नया वाला कलर है वो मैं आपको एक बार वापस से दिखा देता हूँ। So this is the all new KTM Duke 200 colour and यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इस बाइक का लुक देखने को मिलता है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि भाई ये वाली जो duke 200 है किन्हें लेनी चाहिए। जिनको भी ये वाला डिजाइन पसंद है, बेसिक लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, जिसको भी ये वाला डिजाइन अच्छा लगता है, ये ओल्ड वाला, वो ये बाइक ले लो, बिकॉज बाद में डेफिनेटली नहीं मिलने वाली है। एक बार नया बाइक लॉन्च हो गया, ओल्ड वाला तुरंत बिक जाता है, मिलता भी नहीं है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर स्पेसिफिकेशंस के बारे में। 17 इंच का अलॉय व्हील आपको देखने को मिलते हैं, यहाँ पर ट्यूबलेस टायर आते हैं एम आर एफ कंपनी के। ओवरऑल यहाँ पर जो है ग्रिप काफी डिसेंट आती है, अपसाइड डाउन सस्पेंशन सिस्टम है डब्ल्यू पी एपेक्स के रिफ्लेक्टर्स के साथ, साथ में कंप्लीट एलईडी हेडलाइट क्लस्टर आती है। कुछ इस प्रकार से जो है आपको हाई बीम देखने को मिलती है, इंडिकेटर्स एलईडी देखने को मिलते हैं। यहाँ पर जो है एडजस्टेबल लीवर्स नहीं आते हैं। 13.4 लीटर का फ्यूल टैंक आता है, ई ट्वेंटी पेट्रोल की बैजिंग आती है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको ओल्ड डिजाइन वाला ही देखने को मिलता है। साथ में यहाँ पर जो है आपको high beam, low beam, indicator, horn, fast button, right side में किल स्विच, इग्निशन स्विच का ऑप्शन देखने को मिलता है। वाइड हैंडल बार्स आपको देखने को मिलते हैं। साथ में जो है 198.5 सीसी का इंजन देखने को मिलता है। यहाँ पर single cylinder liquid cool engine है। ये रेडिएटर आपको आगे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो है आपको छह गियर देखने को मिलते हैं। बाइक का 35 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देखने को मिलता है। मोनोशॉक सस्पेंशन सिस्टम आते हैं, एल्यूमिनियम स्विंग आर्म देखने को मिलता है, 220 मिलीमीटर का रियर में डिस्क ब्रेक आता है, 230 मिलीमीटर रियर में डिस्क ब्रेक आता है बाइब्री कैलिपर के साथ। साथ में यहाँ पर जो है आपको स्प्लिट ट्रेलिस फ्रेम देखने को मिलता है। बाइक के अंदर स्प्लिट सीट आती है, स्पेसिंग काफी डिसेंट आती है, राइडर और पिलियन दोनों की पिलियन की स्पेसिंग मेरे को काफी डिसेंट लगती है इस वाले वेरिएंट के अंदर भी। केटीएम की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, टेल लाइट एलईडी आती है, इंडिकेटर्स एलईडी आते हैं, हैजार्ड लाइट का ऑप्शन नहीं आता है। रियर टायर आते हैं डेढ़ सौ सेक्शन का। पीछे आपको जो है बाइब्री कैलिपर देखने को मिलता है, 17 इंच का अलॉय व्हील है, टायर हगर देखने को मिलता है, अंडरबेली एग्जॉस्ट सेटअप है। बाकी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं आती है इस बाइक के अंदर। इस बाइक के अंदर जो है ओवरऑल आपको लुक शानदार देखने को मिलता है। इसका जो नया वाला कलर है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर। ओल्ड ड्यूक 250 जो आया करती थी उसका कलर कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है which is orange black and grey colour combination. Dark Nardo grey जैसा जो है आपको यहाँ पर कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। ओवरऑल लुक लिटरली काफी डिफरेंट आपको देखने को मिलता है यहाँ पर। अब यहाँ बात कर लेते हैं कि भाई जो न्यू वाला वर्जन है वो जो September में आने वाला है अप्रॉक्सीमेटली, उसके अंदर क्या-क्या चीजें आपको देखने को मिलने वाली है। जो ड्यूक 250 अभी आती है एग्जैक्ट आपको वैसा डिजाइन देखने को मिलने वाला है न्यू duke 200 में, और शायद जो है ड्यूक 250 उसके अंदर थोड़े बहुत चेंजेस आ सकते हैं, उसके अंदर शायद से डीआरएल ऐड हो सकती है। तो वैसे जो ड्यूक 390 है ऐसा डिजाइन तो डेफिनेटली नहीं आएगा duke 200 में, duke 200 में आएगा duke 250 वाला डिजाइन, because जो duke 250 का अभी डिजाइन आता है वो आपको यूरो स्पेक जितनी भी KTM bikes हैं जो इंडिया के बाहर आप इंटरनेशनल मार्केट में देखते हैं उनके अंदर जो 125 ड्यूक आती है वो आती है इंडिया की duke 250 जैसे डिजाइन के साथ। तो डेफिनेटली आपको न्यू, न्यू duke 200 है वो duke 250 वाले डिजाइन के अंदर देखने को मिलेगी। सेम एलईडी हेडलाइट क्लस्टर होगा, इंजन की जगह सेम इंजन आप डाल दो, एल सी फोर शायद से इंजन में थोड़ा बहुत ट्वीक्स कर सकते हैं। बाकी मेरे हिसाब से पाँच दस हजार रुपए महँगी होगी, इससे ज्यादा महँगी नहीं होगी, because अभी ये बाइक दो लाख तीस हजार रुपए की आती है, तो दो लाख चालीस हजार रुपए से ज्यादा अगर महँगी करी तो लिटरली यहाँ पर मेरे हिसाब से सेंस नहीं बनेगा, क्योंकि उसकी जगह फिर आप duke 250 ले लेना। एंड यहाँ पर जो है आपको, अ, क्विक शिफ्टर नहीं देखने को मिलेगा, इसके अंदर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी, इसके अंदर ride by wire throttle slipper clutch देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो है आपको बड़े ब्रेक्स देखने को मिल जाएँगे, अभी तो सिर्फ 300 मिलीमीटर के आते हैं, 320 मिलीमीटर के डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएँगे। न्यू वाला व्हील देखने को मिल जाएगा, मैं आपको व्हील दिखाता हूँ। व्हील कुछ इस प्रकार से आएगा, स्टारफिश वाला, जो आपको यहाँ पर ब्रेक्स देखने को मिलेंगे 320 मिलीमीटर के ऐसे आएँगे बाइब्री कैलिपर के साथ, रिफ्लेक्टर्स के साथ, डब्ल्यू पी एपेक्स का सस्पेंशन सिस्टम आपको देखने को मिलने वाले हैं। बाकी instrument cluster non coloured LCD display देखने को मिलेगा duke 250 वाला। बाकी फ्यूल टैंक सेम आएगा, mono offset monoshock suspension system same आएगा। रियर में डिस्क ब्रेक सेम आपको देखने को मिलेगा बाइब्री कैलिपर के साथ दो सौ चालीस मिलीमीटर का। रियर में सत्तर इंच के एलॉय व्हील्स आएँगे, डेढ़ सौ सेक्शन का टायर आएगा। सेम सीट आपको देखने को मिलेगी, मतलब जो रियर सेक्शन है ना ये आपको सेम देखने को मिलेगा, same swing arm, same underbelly exhaust setup. बस duke 390 की बात अलग ये है कि इसके अंदर आपको थोड़ा सा मस्कुलर डिजाइन देखने को मिलता है। मैं आपको दिखाता हूँ, duke 390 जो है बहुत ज्यादा एक डिफरेंट एक मस्कुलर डिजाइन के साथ आपको देखने को मिलती है। एक बार इसके हैजार्ड लाइट भी ऑन करके दिखाता हूँ। बाकी सेम हैजार्ड लाइट का ऑप्शन देखने को मिलता है, सेम इंडिकेटर्स आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर बटन्स वगैरह भी आपको सेम देखने को मिलने वाले हैं, लाइक यहाँ पर नेविगेशन वाले इंडिकेटर, हॉर्न, पास बटन, ये हैजार्ड लाइट का button, kill switch, ignition switch, exactly same, कोई भी आपको अंतर नहीं देखने को मिलेगा यहाँ पर। एंड जल्दी ही बाइक जो है लॉन्च होने वाली है, so stay tuned for that. And definitely अगर आपको ये वाला वेरिएंट लेना है, ये वाली बाइक लेनी है तो आप अभी आके खरीद सकते हैं। ये वाला वेरिएंट अभी शोरूम के अंदर है अवेलेबल। एक बार मैं आपको वॉक अराउंड दे देता हूँ। प्राइस जो है दो लाख तीस हजार रुपये आता है। लिटरली इस बाइक के अंदर कोई भी कमी नहीं है, बस एक इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी अगर डाल देते हैं ये लोग तो मेरे हिसाब से ये वाला ही वेरिएंट बहुत अच्छा था। बट डेफिनेटली अगर यहाँ पर नेक्स्ट जनरेशन ला रहे हैं, न्यू डिजाइन ला रहे हैं तो बढ़िया ही बात है, because बहुत टाइम से हम ये वाला डिजाइन देखते आ रहे हैं। duke 200 में काफी टाइम हो चुका है, सो एक अपग्रेड करना तो 100% बनता है।
ओवरऑल लुक डेफिनेटली बहुत प्रीमियम आता है बाइक का। एंड पार्ट्स क्वालिटी पेंट आप देख सकते हो कितना प्रीमियम फिनिश आपको देखने को मिलती है। चाहे फाइबर की ले लो, चाहे मेटल की ले लो ओवरऑल आपको सारी चीज़ें इस बाइक के अंदर देखने को मिलेगी। बस छोटी मोटी कमियाँ हैं जो मेरे हिसाब से न्यू डिज़ाइन में तो लिटरली सारी कमियाँ दूर कर देगी केटीएम बाकी मैंने दोबारा कह रहा हूँ, अगर आपको ये वाला डिज़ाइन चाहिए, आप आके ले सकते हैं डेफिनेटली because ये वाला डिज़ाइन एक बार नया डिज़ाइन आ गया तो नहीं मिलेगा। जैसे कि हमें ड्यूक थ्री नाइन्टी और ड्यूक फिफ्टी के अंदर ओल्ड डिज़ाइन डिसकंटिन्यू हो गए थे, बिल्कुल नहीं मिल रहे थे। वैसे ही नया डिज़ाइन आ गया दो सौ का तो ये ओल्ड डिज़ाइन नहीं मिलने वाला है। तो जिनको भी लेना है वो ले सकते हैं। लिक्विड कूल इंजन के साथ बाइक आती है। अभी ये बाइक दो लाख तीस हज़ार रुपये की है। इसको खरीदने के लिए मिनिमम सैलरी बीस हज़ार रुपये होनी चाहिए, पंद्रह से बीस हज़ार रुपये। सात सौ या साढ़े सात सौ से ज़्यादा सिबिल स्कोर है इजिली फाइनेंस करा लोगे बाइक बीस परसेंट का डाउन पेमेंट को नौ परसेंट के आसपास का रेट ऑफ़ इंटरेस्ट लगेगा अगर आपका सिबिल स्कोर फाइनेंस वगैरह ठीक है। एंड अगर आप बिज़नेस करते हो तो एटलीस्ट तीन से चार लाख रुपए आपकी आईटीआर होनी चाहिए। डॉक्यूमेंट्स आपको देने पड़ेंगे, Aadhaar card, PAN card, account पे चेक, पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ, दो साल की आईटीआर बिज़नेस करते हो अगर, एंड अगर आप जॉब करते हो तो छः महीने का बैंक स्टेटमेंट या फिर सैलरी स्लिप्स। सो कुछ इस प्रकार से जो है यहाँ पर overall all new K T M Duke two hundred के बारे में मैंने आपको बताया कि वो बाइक कब आने वाली है, क्या फीचर्स आने वाले हैं, क्या क्या चीज़ आपको देखने को मिलने वाली है। बाकी आपको यहाँ पर K T M Duke two hundred कैसी लगती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। एंड आपको क्या लगता है ड्यूक 200 कैसी आने वाली है, क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, कमेंट सेक्शन में बताए बगैर बिल्कुल मत जाइएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you for making me a part of it. See you next time, next video. Be happy, invite safe. Bye bye.